लेकिन ये जिसने भी किया है, ये उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था की धज्जियाँ उड़ाई गई है। क्योंकि हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री कहते थे कि उत्तर प्रदेश में लॉ एंड ऑर्डर एकदम कंट्रोल में है और अपराधी थर थर कांप रहे हैं, और अगर अपराधी इस चौराहे पर अपराध करेगा तो अगले चौराहे पर ठोक दिया जाएगा। फेसबुक पेज है, उस पर धमकी दी गई थी और के कहा था चौराहे पे मारेंगे, और जैसे ही हमला हुआ उसके बाद फिर दिया गया कि अब की बार तो बच गए हैं, अब के नहीं बचेंगे। तो ये प्रशासन को देखना चाहिए। जब वो फेसबुक पेज का तो पता चल जाएगा किस व्यक्ति का फेसबुक पेज है।
Bhim army के चीफ, आज़ाद समाज पार्टी के चीफ भाई चंद्रशेखर आज़ाद पर फायरिंग की गई है, वो घायल हैं, अस्पताल में भर्ती हैं। इस पूरे मामले को आप किस तरह से देखते हैं? कौन लोग हो सकते हैं जिन्होंने ये हमला किया है चंद्रशेखर आज़ाद पर?
देखिए, जो भी कोई किसी पे हमला करता है अपराधी होते हैं, और अपराधी ही ऐसे कार्य को अंजाम देते हैं। लेकिन ये जिसने भी किया है, ये उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था की धज्जियाँ उड़ाई गई है। क्योंकि हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री कहते थे कि उत्तर प्रदेश में लॉ एंड ऑर्डर एकदम कंट्रोल में है और अपराधी थर थर कांप रहे हैं, और अगर अपराधी इस चौराहे पर अपराध करेगा तो अगले चौराहे पर ठोक दिया जाएगा। ये उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi आदित्यनाथ के शब्द हैं। 24 घंटे होने जा रहे हैं उस पर हमला हुए, और अभी तक हमलावरों के बारे में सरकार को या प्रशासन को पता नहीं है, तो फिर कहाँ है वो कानून व्यवस्था? और देखिए, मैं आपसे एक बताना चाहता हूँ कि जब राजनेताओं के, जब उत्तर प्रदेश के अंदर राजनेता सुरक्षित नहीं है तो आम जनता कैसे होगी? हम जैसे लोग कैसे सुरक्षित रहेंगे? आप कैसे सुरक्षित रहेंगे? आप बहन बेटियां कैसे सुरक्षित रहेंगी? तो ये अपराध तंत्र है।
लेकिन चंद्रशेखर आज़ाद Bhim army चलाते हैं, वो एक आर्मी है। अगर आर्मी पे सुरक्षा हमला होगा तो फिर आम आदमी कहाँ सुरक्षित रहेगा?
नहीं, देखिए, आर्मी तो एक नाम है भाई, एक संगठन है वो। Bhim army एक संगठन है, नाम रख रखा है, लेकिन वो कुछ भी है, वो एक राजनीतिक पार्टी का एक संस्थापक सदस्य और उसका राष्ट्रीय अध्यक्ष है।
लेकिन हजारों की संख्या हजारों की संख्या में वो उनकी सुरक्षा करने के लिए जाते हैं वो।
बिल्कुल बिल्कुल जाते हैं, लेकिन वो तीन गाड़ी थी, तो एक आगे थी, उसके एक पीछे थी, और अचानक से वो गाड़ी में हमला हुआ है। वो कैसे भी हुआ है, हमला तो हुआ, कानून व्यवस्था कहाँ है?
हम्म।
ईश्वर करे वो जल्दी स्वस्थ हों और अपने परिवार के यहाँ जाए। और मैं स्वयं जा रहा हूँ उनसे मिलने के लिए, अभी निकलने वाला हूँ आपके बाद।
अच्छा, हमलावरों की जो गाड़ी है वो हरियाणा का नंबर है उस गाड़ी पर।
हाँ, ये बताया गया कि हरियाणा के नंबर की गाड़ी है, लेकिन अभी मैं देख रहा था भारत समाचार का एक ट्वीट आया है कि उसमें बताया गया है कोई फेसबुक पेज है, उस पर धमकी दी गई थी और के कहा था चौराहे पे मारेंगे, और जैसे ही हमला हुआ उसके बाद फिर दिया गया कि अब की बार तो बच गए हैं, अब के नहीं बचेंगे। तो ये प्रशासन को देखना चाहिए। जब वो फेसबुक पेज का तो पता चल जाएगा किस व्यक्ति का फेसबुक पेज है।
हम्म। हम्म। लेकिन चंद्रशेखर आज़ाद सहारनपुर से बिलोंग करते हैं, वहाँ उनका गृह जनपद है और बड़ी बड़ी काफिला लेकर चलते हैं गाड़ियों का। वो अगर उन पर वहाँ हमला हो रहा है, वो तो पूरे देश में प्रदेश में जाते हैं लोगों की पीड़िताओं की जो आवाज़ सुनने के लिए, वो कैसे सुरक्षित रह पाएंगे अब देश में प्रदेश में?
देखिए, वैसे वो एक लोकप्रिय हैं, जहाँ कहीं भी ए, क्या बोलते हैं उसको, किसी के ऊपर होता है, मतलब किसी को भी उत्पीड़न होगा, कोई दुखी होगा, तो वहाँ चंद्रशेखर आज़ाद दिखाई देते हैं।
वो एट्रोसिटी होती है, उत्पीड़न होता है। हम्म।
वो प्रदेश, कोई भी प्रदेश हो, पूरे हिंदुस्तान में वो दिखाई देते हैं। और मेरे भी उनसे बहुत अच्छे संबंध हैं, लेकिन वो संबंध हो या ना हो, किसी के ऊपर भी हमला होना ये कानून व्यवस्था की धज्जियां उड़ा रहा है।
हम्म।
और आज मैं तो सीधा पूछना चाहता हूं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi आदित्यनाथ से कि आपकी कानून व्यवस्था कहाँ है? आज बताए ना देश का गृह मंत्री, वो कहता था कि रात को 12 बजे 16 साल की बेटी गहने पहनकर सड़कों पर निकल सकती है, किसी की हिम्मत नहीं कोई कुछ कह दे। अरे तुम 16 साल की बेटी की बात कर रहे हो, एक राजनीतिक पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष वो सुरक्षित नहीं है दिन में, तो फिर रात की तो बात ही क्या करते हो। आज गृह मंत्री जवाब नहीं दे सकता, उसकी दिल्ली में धज्जियां उड़ा रखी हैं, सरेआम लूट हो रही है, हत्याएं हो रही हैं, वो चुप बैठा है।
हम्म। अच्छा, चंद्रशेखर आज़ाद पर ऐसा कहा जा रहा है कि चार बार फायरिंग की गई है, उसमें एक गोली उनको जो पीठ में थोड़ा टच करके चली गई है, गाड़ी की चादर में भी होल हो गया है। ये जो हमला किया गया है ये नौसिखिए हमलावर है, किस किस तरह से देखते हैं आप इनको?
देखिए, ये तो पुलिस प्रशासन जांच में बताएगी, मैं कैसे बता सकता हूँ, मैं तो हथियार चलाने जानता नहीं कि वो नौसिखिया थे या सीखने वाले थे या शार्प शूटर थे, मैं कैसे।
लेकिन आज आ, ये कि टेरर तो नहीं है केवल ये टेलर,
देखिए, अब जो नहीं हो सकता है, हो सकता है कि वो उन्हें डराने के लिए उनके ऊपर हमला किया गया हो या उन्हें मारने के लिए हमला किया गया हो। ये तो पुलिस प्रशासन जब उन्हें पकड़ेगा तब जानकारी मिलेगी। क्या
ये ये राजनीतिक दुश्मन हो सकते हैं या कोई आपसी रंजिश का मामला हो सकता है?
देखिए, ये तो जानकारी तो जब पता चलेगी। इसे अभी मैं एक तरफ मोड़ दूं, पता चला मैं राजनीतिक कह दूं, वो कोई दूसरी रंजिश थी या कोई जातिवाद के वजह से उस पर कोई हमला कर रहा है, तो ये तो जब जांच होगी तब पता चलेगा।
हम्म। अच्छा, कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि राजनीतिक स्टंट भी हो सकता है सुरक्षाकर्मी लेने के लिए।
देखिए, अब पता नहीं लोगों की जुबान है, कोई कुछ भी कह सकता है, लेकिन इस तरह का जो हमला वो सरेआम नहीं कराया करते कोई भी। जो कराता है वो कहीं गुप्त जगह कराता है जहां कोई पता ना चल सके।
हमारे देश में धीरेन्द्र बाबा को सुरक्षा मिली हुई है सरकारी, कंगना राणौत को मिली हुई है, तो क्या इनको भी ऐसे सुरक्षा मिल जाएगी जिस तरह से हमला किया गया है?
देखिए, भारत के अंदर हर व्यक्ति की सुरक्षा करना यह सरकार का काम है, भारत के संविधान में लिखा है, तो सुरक्षा उसे भी मिलनी चाहिए। और वो तो एक राजनीतिक पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष है, उसको तो जरूर मिलनी चाहिए।
लेकिन कई लोग कह रहे हैं कि ये सुरक्षाकर्मी ऐसे नहीं मिलेंगे, ये जो है प्री प्लान किया गया है ये हमला।
तो प्री प्लान किया, उसे अरेस्ट करो, वहां भेज दो जेल। तुम करके दिखाओ प्री प्लान। भाई ये जो धीरेन्द्र शास्त्री को दी गई है वो प्री प्लान था क्या? उसका मर्डर हुआ था, उस पर गोली चली थी, कंगना रनौत पर गोली चली थी, उन्हें जो सुरक्षा दे रखी, क्यों दे रखी? अरे BJP का तो एक कुत्ता भी हो उसे भी सुरक्षा दे रखी है। वो तो एक राजनीतिक पार्टी और एक बहुत बड़ा संगठन, देश के अंदर बहुत बड़ी कम्युनिटी का एक नेता है, उसको तो तुरंत सुरक्षा मिलनी चाहिए।
Bhim army और आजाद समाज पार्टी के नेताओं ने कहा था कि 12 घंटे के अंदर इसमें खुलासा होना चाहिए, लेकिन पुलिस अभी खुलासा नहीं कर पाई है। तो अब क्या क्या लग रहा है, Bhim army कार्यकर्ता कुछ एक्शन लेंगे या फिर आंदोलन करेंगे?
देखिए, ये तो उनका राजनीतिक संगठन है या उनका जो सामाजिक Bhim army संगठन है, वो क्या निर्णय लेता है, वो जो निर्णय लेगा मैं उनके साथ खड़ा हूँ।
तो Dalit नेताओं पे हमले हो रहे हैं, क्या दलितों की राजनीति कुंद करने की कोशिश की जा रही है?
बिल्कुल, देखिए, कहीं भी राज देखिए हमला एक अलग चीज़ है, राजनीति एक अलग चीज़ है। अगर देखिए राजनीति में तो सब लोग एक दूसरे को पछाड़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन किसी पे हमला, आपकी मेरी वैचारिक लड़ाई हो सकती है, विचारों में आप और हम लड़ सकते हैं। ये थोड़ा ही है कि मैं आप पे हमला कराऊं या आप मेरे ऊपर हमला कराएं। मेरी हत्या करने के बाद आपको क्या मिलेगा जब आपका दुश्मन ही नहीं होगा? मेरा मानना है कि दुश्मन को जिंदा रखो सामने, तब लड़ो। दुश्मन को मार करके कभी आप लड़ाई नहीं जीत सकते।
लेकिन उत्तर प्रदेश में खुलेआम नेताओं की हत्या हो जाती है, चाहे अतीक अहमद हो, असद हो या अन्य लोग हों, कैसे सुरक्षा मिलेगी आम आदमी को?
भारत के उत्तर प्रदेश में सुरक्षा की कोई गारंटी नहीं है और BJP राज में तो बिल्कुल सुरक्षा की कोई गारंटी नहीं है। कब कहाँ किस चौराहे पर ठोक दिया जाए, क्योंकि यहाँ ठोको नीति चलती है, तो ये नहीं पता चलता किसको कहाँ कौन ठोक दे, क्योंकि पुलिस प्रशासन की सुरक्षा में, जज के कमरे में, जेल में जब वहाँ मार दिए जाते हैं तो हम सड़कों पे तो हम जनता को मारेंगे ही।
हम्म, कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि जिस तरह से Bhim army बहन जी के समर्थन में आ जाते हैं, उस तरह से बसपा के कार्यकर्ता और नेता जो चंद्रशेखर के लिए आवाज़ नहीं उठा रहे हैं इस पूरे मामले में।
देखिए, अगर कोई भी इस इस मामले पे राजनीति करना चाहता है तो वो वो किसी का सगा नहीं हो सकता।
मैं हर व्यक्ति अगर किसी के साथ भी दुर्व्यवहार होता है, आवाज़ उठानी चाहिए, सबको साथ मिलकर आवाज़ उठानी चाहिए, क्योंकि आज उसकी बारी है तो कल हमारी बारी है, कल आपकी बारी है, परसों आपकी बारी है। ये तो सबके साथ होना है। और BJP का तो एक नियम है कि अकेले अकेले मारो, एक साथ मत मारो, अकेले अकेले मारो। तो ये अकेले अकेले करके मारती है, इसलिए सबको एक साथ मिलके, जैसे चंद्रशेखर पर हमला हुआ है, सबको इसका विरोध करना चाहिए, सरकार से जवाब मांगना चाहिए, प्रशासन से जवाब मांगना चाहिए कि वो अपराधी अभी तक पकड़े क्यों नहीं गए।
अच्छा, जो सहारनपुर है वहाँ पर Bhim army के एक नेता के भाई का मर्डर हो गया था अवैध पिस्टल से, तो उसमें भी कुछ जांच नहीं हो पाई थी, ना कोई पूरी तरह से मामला साफ हुआ था। जिस तरह से हमला हुआ है चंद्रशेखर आज़ाद पर, क्या लग रहा है इसमें पकड़े जाएंगे आरोपी ठीक से, पूरी जांच हो पाएगी या फिर राजनीतिक स्टंट माना जा रहा है इसको?
देखिए, अब कौन क्या मानेगा ये तो अलग चीज़ है, लेकिन अपराधी कोई भी है, अपराधी तुरंत पकड़ा जाना चाहिए ताकि वो कोई दूसरा अपराध ना कर सके और ये खुलासा हो किस कारण से उन्होंने इस पर गोली चलाई है, ये भी तो पता चलना चाहिए।
इस वीडियो में कही गई सभी बातें वक्ता की अपनी राय है, जिसकी पुष्टि हम या हमारा चैनल नेशन टाइम नहीं करता।